नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel agri expert Asind में। दोस्तों मैं गोविंद मेवाड़ा और आप देख रहे हैं राजस्थान इतिहास की एक स्पेशल सीरीज इतिहास राजस्थान का। दोस्तों इसी सीरीज में हम बात कर रहे हैं Mewar_RAJVANSH की, और Mewar_RAJVANSH में हमने पिछले वीडियो में बात की थी महाराणा सांगा भाग प्रथम की। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं महाराणा सांगा भाग द्वितीय। इस भाग में हम बात करेंगे महाराणा सांगा के कुछ और प्रमुख युद्ध की, जो युद्ध हुए थे उनके बाबर से। दोस्तों क्यों बाबर से युद्ध हुए थे उनकी हमने पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं। अभी तक अगर दोस्तों आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो आई लाइन आई बटन में आपको वो लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको वो लिंक है, वहां जाकर आप उस वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें इसकी बाबर के भारत आगमन की, तो हमने जो पिछले वीडियो में युद्ध पढ़े थे उनमें थे khatoli और जो Badi Dhoplur का युद्ध हुआ था उसमें इब्राहिम लोदी महाराणा सांगा को हराने में असम अक्षम हुआ था और उसी चक्कर में या उसी कारण से उन्होंने दो व्यक्तियों को भेजा था, दौलत खां लोदी और आलम खां लोदी। ये दोनों व्यक्ति जाते हैं कहाँ? काबुल, और काबुल जाकर बाबर को बुलावा देते हैं कि भैया भारत आइए, यहाँ पे एक Mewar रियासत है, ये हमारे से संभल नहीं रही है या यहाँ के जो शासक हैं इन पर अधिकार पाना आवश्यक है, ये हमारे अकेले के बस की बात नहीं है। और यही घटना आगे चलकर मुगल साम्राज्य की स्थापना का कारण बनती है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बयाना युद्ध के बारे में, आज हम बात करेंगे खानवा युद्ध के बारे में, और उसके बाद हम बात करेंगे महाराणा सांगा के कुछ विशेष सहयोगी जिसे जाला अज्जा और एक मुस्लिम सेनापति जो इनके संदर्भ में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं उनके बारे में, और उसके बाद हम बात करेंगे इनके पुत्र भोजराज के बारे में, और लास्ट में हम बात करेंगे इनके अंतिम समय के बारे में। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक महाराणा सांगा के अन्य जो युद्ध हुए थे उनके बारे में। उससे पहले दोस्तों हम थोड़ा सा पढ़ लेंगे बाबर के बारे में कि कौन था बाबर। अगर बात करें दोस्तों ये शासक कहाँ के थे, तो काबुल का ये शासक था और उस वक्त ये शासन कहाँ कर रहा था? काबुल में कर रहा था। ठीक है, काबुल जो है वहाँ पे ये शासन कर रहे थे। अब इनकी बात आती है इनके पूर्ण नाम की, जहीरुद्दीन अहमद बाबर, जहीरुद्दीन अहमद बाबर, ये इनका पूरा नाम था। उसके बाद दोस्तों इनकी बात करें कि ये किनके समकालीन थे, तो इनकी जन्म की तारीख से पता चल जाएगा कि ये किनके समकालीन थे। अगर इनकी जन्म की बात करें तो चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। और अगर महाराणा सांगा की बात करें तो चौदह अप्रैल चौदह सौ बयासी में इनका युद्ध हु, जन्म हुआ था। यानी कि ये लगभग लगभग बाबर किनके समकालीन थे, महाराणा सांगा के समकालीन थे। अब दोस्तों इनकी बात करें कि इनको भारत किसने बुलाया, भारत का जो इनका बुलावा था वो मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको कि भारत जो बुलावा लेके गए थे वो कौन ले गए लेके गए थे, दौलत खां लोदी और दूसरा कौन था, आलम खां लोदी। ये दोनों गए और बुला के लाए, भैया आइए भारत पर क्या करना है, आक्रमण करना है, एक रियासत है वो हमारे संभल में नहीं आ रही है, वो इसको हमें हराना आवश्यक है। तो ये भारत बुलावा दो व्यक्ति लेके गए थे। अब दूसरी अगर इसकी बात करें कि इनकी मृत्यु कब हो गई, ज़्यादा समय तक इन्होंने शासन नहीं किया था, पंद्रह सौ तीस में इनकी मृत्यु हो गई थी। देखिए दौलत खां लोदी या इब्राहिम खां लोदी की तरफ से बुलावा भेजा गया और पंद्रह सौ सत्ताईस अट्ठाईस में युद्ध लड़े गए और उसके बाद में पंद्रह सौ तीस में इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। लेकिन इनका जो प्रमाण है वो कहाँ से मिलते हैं, तो इन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी थी, आत्मकथा लिखी थी और उस आत्मकथा को क्या कहा जाता है, तुजुके बाबरी, तुजुके बाबरी कहा जाता है। और और क्या कहा जाता है इसे, और कहा जाता है बाबरनामा, बाबरनामा कहा जाता है, बाबरनामा कहा जाता है। तो दोस्तों अगर आत्मकथा की बात करें कि बाबर की आत्मकथा क्या कहलाती है, तो तुजुके बाबरी या बाबरनामा कहलाती है। और एक विशेष क्या किया था इसने, भारत में सर्वप्रथम तोपखाने का प्रयोग किया था। और यही कारण है दोस्तों कि महाराणा सांगा हारे थे, अन्यथा महाराणा सांगा हारने वाले नहीं थे। लेकिन क्या हुआ, इस युद्ध से पहले भारत में तोपखाने का उपयोग करने का प्रचलन नहीं था और जैसे ही इस युद्ध में सर्वप्रथम उन्होंने तोपखाने का उपयोग किया तो rana sanga की जो सेना है वो तितर-बितर हो गई। और इस युद्ध के इस परिप्रेक्ष्य में या इस तोपखाने के लिए इनके पास कोई जवाब तैयार नहीं था। दोस्तों इस तरह से समझ लिया जाए कि आप किसी, आप क्रिकेट के फ़ैन हैं या किसी भी गेम के फ़ैन हैं, जब हम क्रिकेट की बात की जाए तो अजंता मेंडिस जब सबसे पहले बॉलिंग करने आए थे तो कुछ समय तक उनको समझना नामुमकिन हो गया था और बैट्समैन जो ही वो बॉलर बॉल डालता था बैट्समैन लगभग लगभग आउट होने लगे थे। लेकिन एक समय आया धीरे धीरे उसके अगेंस्ट रणनीतियां बनने लगी, तब अजंता मेंडिस की जितनी भी बॉलिंग थी उसका जो धार था, जो पैनापन था, वो जाता रहा या ख़त्म हो गया। इसी तरह यहाँ पे क्या था, महाराणा कुंभा तत्कालीन समय के युद्ध जितने भी थे उनमें तो ये महारत हासिल थी, इनके पास युद्ध नीतियाँ थी उसकी कि क्या तो बाबर करेगा क्या उसका अगेंस्ट जवाब हमारे पास देना है, plan A B C D सारे बना के रखे थे। लेकिन क्या कर दिया इसने, इसने नई गुगली डाल दी। क्या डाली? तोप ले आया। अब तोप खाना इसके पास था, तोप एकमात्र प्रथम बार उपयोग हुई थी, ना इनकी सेना ने तोप देखी थी ना इन्होंने तोप देखी थी। तो उस तोप के लिए क्या रणनीति होनी चाहिए उसका अभाव था। अदरवाइज उस वक्त तो सेना rana sanga के पास बाबर की तुलना में बहुत ज़्यादा थी और लगभग सारे के सारे हिंदू सैनिक सैनिक या यूँ कह दीजिए उस वक्त मेवाड़ के या मेवाड़ के आसपास के पूरे के पूरे राजा, एकमात्र समय था जब एकत्र होके एकजुट होके किसी बाहरी विदेशी आक्रांता के लिए लड़े थे, तो वो समय महाराणा सांगा का समय था। तो ये था दोस्तों बाबर के लिए कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये कहाँ के शासक थे, कब आए थे भारत, या किन्होंने इन्हें बुलाया था, इनकी मृत्यु कब हुई थी, आत्मकथा क्या कही जाती है, इनका जो विशेष यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि राजस्थान में या भारत में सर्वप्रथम तोपखाने का उपयोग करने वाला शासक कौन था, तो काबुल का शासक बाबर था, जिसका पूरा नाम जहीरुद्दीन अहमद बाबर था। तो ये दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद हम बात करेंगे इसके प्रथम युद्ध बयाना के युद्ध की। बाबर के इस जनरल परिचय के बाद दोस्तों हम बात करेंगे महाराणा सांगा पर किए गए आक्रमण के बारे में कि बाबर ने ये आक्रमण कब किया था। प्रथम आक्रमण तो जो था, तो वो प्रथम आक्रमण क्या था, किस स्थान पर किया गया था, वो सारी की सारी वार्ताएं हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों अगर हम प्रथम युद्ध की बात करें, किसने किया? बाबर ने किया। और बाबर ने जो प्रथम युद्ध किया था वो किस स्थान पर या किस नाम से जाना जाता है, तो उसे हम बयाना का युद्ध कहते हैं। इसी नाम से ये प्रसिद्ध है इतिहास में कि बयाना का युद्ध किन किन के मध्य हुआ था या किस स्थान पर हुआ था और इसकी क्या विजय परिणाम क्या रहा, इसके बारे में दोस्तों हम बात करेंगे। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि इस युद्ध का जो समय है वो क्या समय है, तो अगर हम समय की बात कर लें तो सन 1527 या फरवरी 1527 ईस्वी को, फरवरी 1527 ईस्वी को इस ये युद्ध होना बताया जाता है। और अगर पूर्णतया तारीख की भी बात करनी हो तो 16 फरवरी 1527 को ये युद्ध हुआ था। और कहाँ हुआ था, तो स्थान क्या है, स्थान जो है इसका बयाना है। बयाना कहाँ पर स्थित है दोस्तों, तो ये वर्तमान में भरतपुर नामक जिले में स्थित है बयाना। और इस युद्ध में सेनापतित्व किसने किया था, सेनापति कौन था? अब दोस्तों इसमें दोनों ही सेनापति पूछे जाते हैं, दो तरफ से और दोनों ही तरफ से सेनापति पूछे जाते हैं। पहला तो पूछा जाता है कि बाबर का सेनापति कौन था और दूसरा पूछा जाता है सांगा का सेनापति कौन था। तो बाबर के सेनापति की बात करें दोस्तों तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ। मेहंदी ख्वाजा, मेहंदी ख्वाजा नामक जो व्यक्ति था वो बाबर का सेनापति था। किस युद्ध में? बयाना के युद्ध में। और rana sanga का सेनापति कौन था? तो hasan khan mewati था। देखिए दोस्तों, दो इतिहास, मेवाड़ के इतिहास में दो ऐसे मुस्लिम सेनापतियों का प्रमाण मिलते हैं जिन्होंने मेवाड़ के शासकों के लिए अपने जान, अपने प्राण न्योछावर कर दिए थे। दो नाम आते हैं, एक hasan khan mewati, दूसरा आता है हकीम खां सूरी। जो कार्य rana sanga के लिए hasan khan mewati ने किया था, वही कार्य राणा प्रताप के लिए हकीम खां सूरी ने किया था। अब दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होता है जब हमें पूछ लिया जाता है और दोनों ऑप्शन में मिलते हैं, rana sanga के लिए किस मुस्लिम सेनापति ने युद्ध लड़ा था, हकीम खां सूरी, hasan khan mewati, दोनों साथ में आते हैं। अब आपको क्लू क्या रखना है, ध्यान रखना, युद्ध कहाँ हुआ था? भरतपुर में हुआ था। इस आ, इसके आसपास के क्षेत्र को क्या कहा जाता है? मेवात कहा जाता है। इसीलिए ये अपने नाम के पीछे क्या लगाते थे? मेवाती लगाते थे। आप नाम से पता लगा सकते हैं hasan khan mewati किस युद्ध में, यानी मेवात के क्षेत्र में जो युद्ध हुआ उसमें ये लड़े थे। और कौन सा युद्ध था वो? भरतपुर का युद्ध था, बयाना का युद्ध था। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं। जबकि हकीम खां सूरी कहाँ लड़े थे? लड़े तो मुगलों के खिलाफ थे, लेकिन हल्दी घाटी के युद्ध में लड़े थे। हल्दी घाटी का युद्ध कहाँ पर है? राजसमंद में है, वो मेवात में नहीं है। इसलिए जो hasan khan mewati है वो कहाँ लड़े थे? मेवात में ही लड़े थे। ठीक है, तो ये आप इस तरह से याद कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें परिणाम की, किसकी? परिणाम की, परिणाम की बात करें, यहाँ पे क्या हो गया? महाराणा सांगा विजयी हो गए। महाराणा सांगा क्या हो गए? विजयी हो गए। अब विजयी तो हो गए, लेकिन महाराणा जितने भी मेवाड़ के राणा हुए या यूं कह दीजिए सा हिंदू शासक हुए, उन्होंने क्या किया है, जब जब युद्ध में जीते हैं तब तब दो गलतियां की है। प्रथम गलती, अपने अगेंस्ट आक्रमणकारी को या तो कैद में रख के छोड़ दिया है या उसी वक्त छोड़ दिया, जीवित छोड़ दिया, जिसके कारण उनको मरना पड़ा। ये इतिहास में इससे पहले ग्यारह सौ इक्यानवे में जब तराइन का प्रथम युद्ध हुआ, पृथ्वीराज विजयी हुए, एक साल तक ये आराम से रहे, लेकिन एक साल बाद क्या हुआ, पृथ्वीराज के अगेंस्ट ग्यारह सौ बानवे में वापस आया वो व्यक्ति और उस व्यक्ति ने उनको नहीं छोड़ा। ग्यारह सौ बानवे में वो जीता और पृथ्वीराज चौहान को अपने साथ अफगानिस्तान या काबुल ले जाता है और वहाँ पे इनकी मृत्यु या उनको हत्या की जाती है। वही कार्य क्या किया है, rana sanga ने कर दिया। कब? 1527 में या 16 फरवरी 1527 को जब युद्ध हुआ था, कौन सा, बयाना का, तब क्या कर दिया इसने, बाबर को हरा दिया था, लेकिन जीवित छोड़ दिया और जिंदा जाने दिया। और यही कारण पड़ा, ये सबसे बड़ी गलती कही जाती है rana sanga की, कि अगर ये गलती नहीं करते तो मुगल साम्राज्य की स्थापना नहीं होती। क्या गलती कर दी, बाबर को जीवित छोड़ना। और जीवित छोड़ के ये अपने दैनिक कार्य या अपने कार्यों में मशगूल हो गए। और इतने में क्या हुआ, मात्र एक महीने बाद, मात्र एक महीने बाद ये व्यक्तित्व वापस, बाबर वापस महाराणा सांगा पर अटैक करता है। और यही स्थान कहाँ पर है, इस युद्ध को कौन सा युद्ध कहा जाता है, खानवा का युद्ध कहा जाता है। इसी युद्ध से भारत में कौन सा साम्राज्य स्थापित हुआ, मुगल साम्राज्य स्थापित हुआ। क्वेश्चन पूछा जाता है किस युद्ध में या किस घटना के बाद भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना होती है, तो किस युद्ध के बाद, खानवा युद्ध के बाद मुगल साम्राज्य की स्थापना हो जाती है। ये युद्ध कब हुआ था, मार्च 1528 में हुआ था। देख लीजिए 16 फरवरी 1527 को ये युद्ध होता है। थोड़ा सा समय मिला इस व्यक्तित्व को, वापस आया, वापस लड़ा, लेकिन इसने इस बार क्या कर दिया, एक नई टेक्निक साथ में लाया, तोपखाने लाया, जिसका इलाज या जिसका जवाब किसके पास नहीं था, महाराणा सांगा के पास नहीं था। तो दोस्तों ये हो गया बयाना के युद्ध के बारे में। यहाँ से बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको लिखी है ये पूछी जाती है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद हम पढ़ेंगे खानवा के युद्ध को, पाती पेरवण परंपरा को। दोस्तों इस बयाना के युद्ध के बाद हम बात करेंगे खानवा के युद्ध की तैयारियों के बारे में। दोस्तों जैसे ही बयाना का युद्ध हुआ उसके बाद में अगर पता चला इनको कि ये युद्ध वापस होने वाला है या बाबर क्या करेगा, वापस युद्ध करेगा या वापस आक्रमण करेगा, और वो युद्ध खानवा के युद्ध के नाम से प्रसिद्ध होता है। लेकिन rana sanga को जैसे ही ये जानकारी लगती है कि ये युद्ध वापस होने वाला है, तो वो अपनी तैयारियों में क्या-क्या तैयारियां करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। और उन तैयारियों में एक ऐसी परंपरा जिसे राजपुताने में सबसे पहले या एकमात्र बार उपयोग करने वाले जो व्यक्तित्व थे वो कौन थे, महाराणा सांगा थे। ऐसी परंपरा क्या परंपरा कहलाती थी, उस परंपरा को कहते थे पाती पेरवण परंपरा, या इसे पाती फेरवण परंपरा के नाम से भी जाना जाता है। अब होती क्या है ये दोस्तों, ये बहुत पुरानी परंपरा है। अगर हम ग्रंथों की बात करें या पुराने वेदों की बात करें तो प्राचीन समय में भी जब किसी एक राजा पर या किसी एक देवता पर किसी तरह का संकट आया करता था तो वो शासक अपनी एक दूत के द्वारा एक पाती या एक पत्र लिखकर भेजते थे कि इस समय एकत्रित होकर लड़ने का समय, हम सभी एक साथ होकर इस आक्रमणकारी से लड़ते हैं और उसके बाद में हमारा जो राज्य है उसकी हम रक्षा करते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो आक्रमणकारी है अगर किसी एक पर्टिकुलर राज्य पर आ रहा है, अधिकार करेगा, तो ये बहुत बड़ा आक्रमणकारी है, ये धीरे धीरे हमारे साथ साथ आपके राज्यों को भी हड़प सकता है। ऐसी स्थिति नहीं क्रिएट हो, इसलिए हम क्या करें, एक साथ होकर लड़े। ऐसी परंपरा थी। वो परंपरा कौन सी थी? पाती पेरवण परंपरा थी। और ये परंपरा कौन सी परंपरा कहलाती है? प्राचीन परंपरा कहलाती है, जिसको वापस उजागर करने वाले ये राजपुताने के प्रथम शासक थे। ये राजपुताने के प्रथम या यूं कह दीजिए एकमात्र शासक थे तो भी कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि इनसे पहले और इनके बाद में न भूतो न भविष्यति किसी भी शासक ने राजपुताने में इस परंपरा का निर्वहन नहीं किया। अब दोस्तों इस परंपरा के तहत जब ये पाती पेरवण परंपरा हुई या ये पाती लेकर इनके दूत घूमे, तो कर्नल जेम्स टॉड कहते हैं, कर्नल जेम्स टॉड कहते हैं कि इसी परंपरा के तहत इन्होंने इतने व्यक्तियों को, इतने शासकों को एकत्रित किया था कि राजपुताने में ऐसी एकत्रता पहले कभी नहीं देखी गई थी। कर्नल जेम्स टॉड के अनुसार इनके साथ सात उच्च श्रेणी के राजा, नौ राव और 104 सरदार एकत्रित थे। ये किसने कहा था? कर्नल जेम्स टॉड ने कहा था। क्वेश्चन पूछा जाता है, कर्नल जेम्स टॉड के अनुसार rana sanga के साथ कौन-कौन थे? तो सात तो थे उच्च श्रेणी के राजा, सात तो क्या थे? उच्च श्रेणी के राजा थे। नौ क्या थे? राव थे, और 104 सरदार। इतनी बड़ी फौज इन्होंने तैयार कर ली थी। फौज में कोई कमी नहीं थी, इनकी तैयारी में कोई कमी नहीं थी। कमी कहाँ रह गई? बाबर ने एक कदम आगे बढ़ के क्या कर दिया? तोप खाने का प्रयोग कर लिया। यही यहाँ पे दिक्कत रह गई थी। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता है, पाती पेरवण राजपुताने में सबसे पहले कौन लाए या किन्होंने इसका निर्वहन किया? rana sanga ने किया। इस पद्धति के अनुसार जेम्स टॉड ने क्या कहा? तो कि जेम्स टॉड ने कहा कि महाराणा सांगा के पास इस पाती पेरवण परंपरा के अधीन सात उच्च श्रेणी के राजा, नौ राव और 104 सरदार थे जो बाबर से लड़ने के लिए तैयार थे। अब हम बात करेंगे कि ऐसे कौन-कौन से सरदार मुख्य थे, थे जो लड़ने के लिए तैयार थे। देखना दोस्तों, ऐसे ऐसे राज्य या ऐसे ऐसे आपको शासक मिलेंगे जिन राज्यों के शासक कभी भी आपको मेवाड़ के सहयोग में नहीं मिले। पहला बीकानेर। बीकानेर के कौन राजा कौन था? तो राव कल्याणमल। राव कल्याणमल साथ में थे। उसके बाद बात करें जयपुर, कछुआ शासक जो थे, कछुआओं का इसके बाद में कभी भी मेवाड़ का सहयोग नहीं दिया है, लेकिन इस युद्ध में पृथ्वीराज कछुआ ने, पृथ्वीराज पृथ्वीराज कछुआ ने इस युद्ध में सहयोग दिया था। उसके बाद हम बात करें चंदेरी, और चंदेरी का कौन था तो मेदिनी राय। और हमने ये पढ़ा था gagron के युद्ध में कि मेदिनी राय उस वक्त क्या थे, gagron के किलेदार थे। उसके बाद दोस्तों हम बात करें देवलिया के बाघ सिंह, देवलिया, देवलिया के कौन थे, बाघ सिंह। उसके बाद अगर हम बात करें मेव जाति के या मेवात के जो शासक थे वो कौन थे, hasan khan mewati. hasan khan mewati ने भी क्या कह दिया, सांगा आप लड़ो मैं आपके साथ हूँ। उसके बाद अगर दोस्तों हम बात करें तो इनके लिए या इनका जीवन बचाने के लिए एक बहुत बड़ा योद्धा इनके साथ था जिन्होंने आगे चलकर इनका जीवन बचाया था। और वो कहाँ का था, सादड़ी का था। और सादड़ी का क्या नाम था, जाला अज्जा नाम था, जाला अज्जा नाम था। इनके समान ही महाराणा प्रताप के समय भी जाला बीदा नामक व्यक्तित्व था जिन्होंने क्या किया था, महाराणा प्रताप को युद्ध से बाहर निकाल के स्वयं उन्होंने राजमुकुट धारण किया था। ये का ये कार्य किसने किया था, महाराणा सांगा के लिए जाला अज्जा ने किया था। अब यहाँ भी कंफ्यूजन आता है, जाला अज्जा जाला बीदा। क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि किस व्यक्ति ने rana sanga को युद्ध से बचाने के लिए खुद ने राजमुकुट या राज तिलक धारण किया था, ऑप्शन में जाला अज्जा बीदा दोनों आता है। मेरी स्पेशल ट्रिक है, याद करने का तरीका है, पहले कौन आया, सांगा, तो इधर भी जाला अज्जा और बीदा में ए और बे, पहले कौन आता है, ए आता है, यानी पहले कौन आया, सांगा, सांगा का सपोर्टर कौन होगा, अज्जा, बाद में कौन आया, प्रताप, तो प्रताप का सपोर्टर कौन होगा, बीदा होगा। इस तरह से आप तैयार कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, ट्रिक नहीं कह सकते हैं लेकिन ये याद करने का तरीका है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात कर रहे हैं मेड़ता के कौन थे, तो मेड़ता का वीरमदेव, मेड़ता का शासक या मेड़ता में उस वक्त जो शासन जिनके पास था वो वीरमदेव भी क्या थे, वो इनके साथ थे। उसके बाद अगर हम बात करें तो ईडर के भारमल, ईडर के कौन, भारमल, ये भी इनके साथ थे। उसके बाद ऊपरमाल या जिसे हम बिजोलिया कहते हैं, बिजोलिया का जो ठिकाना है वो दिया गया था अशोक परमार को, और ये अशोक परमार क्या था, ये rana sanga का सपोर्टर था। उसके बाद नागौर का खानजादा और अखेराज सोनगरा, अखेराज सोनगरा, अखेराज सोनगरा, नागौर का खानजादा। ये इतने जो शासक थे ये सारे के सारे ये मुख्य शासक है। बाकी तो बात हो गई सात उच्च श्रेणी के राजा, नौ राव और 104 सरदार थे, लेकिन ये मुख्य मुख्य व्यक्तित्व थे जो rana sanga का सपोर्ट कर रहे थे, जिसमें मेवाड़ आ गया, बीकानेर आ गया, जयपुर यानी आमेर आ गया, एक बच गई मारवाड़। और मारवाड़ में इनके समय कौन थे? तो मारवाड़ में मालदेव इनके सपोर्ट में थे। जो राव मालदेव थे वो इनके साथ में युद्ध करने के लिए सपोर्ट में थे। तो ये सारे के सारे जो शासक थे दोस्तों, ये पाती पैरवण परंपरा के दौरान या पाती पैरवण परंपरा के अंतर्गत rana sanga का साथ दे रहे थे। इसका आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट, उसके बाद हम बात करेंगे खानवा के युद्ध के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो अब हम बात करेंगे खानवा के युद्ध के बारे में या इस ऐसी घटना के बारे में जिस घटना से क्या हुआ, मेवाड़ नहीं भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना हो गई। ये दोस्तों अंतिम समय चल रहा है महाराणा कुंभा के कार्यकाल का, तो हम बात करेंगे इस युद्ध की। युद्ध कौन सा है? खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध बात हम कर चुके हैं दोस्तों कि पहले फरवरी 1528 में, माफ कीजिए फरवरी 1527 में बयाना का युद्ध हुआ था और बयाना के युद्ध में बाबर हारता है और वहां से भाग जाता है, rana sanga जीवित छोड़ देते हैं। उसके बाद पाती पैरवण पद्धति से ये बहुत बड़ी संख्या में rana sanga सेना एकत्रित करते हैं और इसके बाद में rana sanga और बाबर के मध्य युद्ध होता है। और इस युद्ध के बारे में पूछा जाता है कौन सा स्थान था, तो स्थान की बात करें दोस्तों तो ये जो स्थान है ये खानवा नामक स्थान पर हुआ था, इसीलिए इसको कौन सा युद्ध कहा जाता है, खानवा का युद्ध कहा जाता है। दोस्तों यहाँ से सारी चीज़ें एक एक क्लियर कर लीजिएगा। और इसी खानवा के पास एक स्थान है जिसे रूपवास कहा जाता है, इसीलिए इसे इतिहासकार कहाँ का युद्ध कहते हैं, रूपवास का युद्ध कहते हैं। और ये खानवा और रूपवास दोनों किस जिले में स्थित हैं, तो ये भरतपुर जिले में स्थित है। किस जिले में स्थित है? भरतपुर जिले में स्थित। तो दोस्तों अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि खानवा का युद्ध कहाँ हुआ था, तो ये खानवा का युद्ध कहाँ हुआ था, खानवा नामक स्थान पर हुआ था, इसीलिए इसे खानवा का युद्ध। और खानवा के पास ही कौन सा एक स्थान है, रूपवास नामक गांव है या स्थान है, इसीलिए इसे रूपवास का युद्ध कहते हैं। और ये किस जिले में है, भरतपुर जिले में। उसके बाद अगली बात करें दोस्तों कि इस युद्ध में आक्रमणकारी कौन था, तो आक्रमणकारी हम पहले ही याद है फिर भी हम पढ़ लेते हैं, जहीरुद्दीन अहमद बाबर। ये जो बाबर हैं इन्होंने आक्रमण किया था। और अब क्या हुआ, अब परिणाम की बात कर लेते हैं, सीधी सीधी परिणाम क्या रहा इस युद्ध का, उसके बाद सारी बातें बाद में करेंगे। परिणाम ये रहा, बाबर क्या हो गया, विजयी हो गया। बाबर क्या हो गया, विजयी हो गया। और क्या हो गया, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना हो गई। मुगल साम्राज्य की क्या हो गई, स्थापना हो गई। अब देखिए दोस्तों, हमने बात की थी पाती पेरवण पद्धति के तहत सात उच्च श्रेणी के राजा, नौ राव, एक सौ चार सरदार थे, यानी rana sanga की सेना बहुत बड़ी थी। क्या थी, बहुत बड़ी थी। लेकिन उसके बावजूद, उसके बावजूद खानवा के युद्ध में महाराणा सांगा को पराजय का सामना करना पड़ा। क्यों? यह सबसे मुख्य कारण है। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें तो कुछ चीजें निकल के आती है। पहली चीज तो ये निकल के आई कि बाबर के द्वारा तोप का उपयोग या सर्वप्रथम तोपखाने का उपयोग, ये तोपखाने का उपयोग हो गया। इस उपयोग से क्या हुआ, rana sanga की सेना भी अनभिज्ञ थी और rana sanga स्वयं अनभिज्ञ थे। और दूसरी एक चीज और लेकर आया, ये क्या लेकर आया, तुगलमा पद्धति, युद्ध की तुगलमा पद्धति। ये पद्धति भी rana sanga से अनभिज्ञ थे, इस पद्धति से भी, इस वजह से ये जान नहीं पाए, समझ नहीं पाए। और तीसरा कारण जो सबसे मुख्य कारण था, विश्वासघात। देखिए दोस्तों, अगर हो सकता है दूसरी चीज से हारते नहीं हारते, लेकिन विश्वासघात से हारे। विश्वासघात किसने किया, किसने किया, तो दो नाम लिख के आते हैं विश्वासघात में। पहला नाम आता सलहदी तंवर, सलहदी, सलहदी तंवर जो क्या कर रहा था, लड़ तो सांगा की तरफ से रहा था, बाद में इसने क्या कर दिया, विश्वासघात कर दिया। और दूसरा नागौर का खानजादा, नागौर का खानजादा ये क्या था, ये भी पहले तो लड़ तो क्या रहा था, सांगा की तरफ से लड़ रहा था, लेकिन फिर ये किस सेना में शामिल हो गया, बाबर की तरफ से शामिल हो गया। और इसीलिए इस विश्वासघात के कारण क्या हो गए, महाराणा सांगा हार गए या महाराणा सांगा को पराजय का सामना करना पड़ा। अब अगर दोस्तों हम बात करें इसके परिप्रेक्ष्य में कि जब इन्होंने तोपखाने का उपयोग किया तो जो इनके तोपची थे वो कौन थे, इनके संदर्भ में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि बाबर का जो प्रमुख तोपची था या जिसे तोप चलाने वाला कहते हैं, वो तोपची कौन था। तो उस तोपची के बाद में हम बात करेंगे दोस्तों मुस्तफ़ा। पहला और मुख्य जो तोपची था वो तो मुस्तफ़ा था, और दूसरा था उस्ताद अली।
उस्ताद अली, ये दो व्यक्ति थे जिन्होंने बाबर के लिए खानवा के युद्ध में तोप चलाई थी और इनको क्या कहा जाता है? तोपची कहा जाता है। क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, बाबर के खानवा युद्ध में तोपची कौन था? मुस्तफ़ा और उस्ताद अली तोपची था। अब इस युद्ध में क्या हुआ दोस्तों, एक बहुत बड़ी और बहुत रोचक घटना हुई। बयाना के युद्ध में rana sanga की जो मेवाड़ की सेना थी या जो संयुक्त सेना थी, उससे इतने घबरा चुके थे महाराणा बाबर के जो योद्धा थे, जो सैनिक थे, कि ये वापस खानवा के युद्ध में नहीं जाना चाहते थे। और किसी ने जैसे न तैसे इन्होंने वापस खानवा के युद्ध में लेकर आए। लेकिन ज्यों ही इतिहासकार कहते हैं कि ज्यों ही खानवा का युद्ध शुरू हुआ था, उसी तरह मेवाड़ की इस संयुक्त सेना ने इस बाबर की सेना के पैर उखाड़ना शुरू कर दिए। और जब ऐसा लगा कि ये हम नहीं जीत सकते हैं तो इनके सैनिक क्या हो गए, बाबर के सैनिक क्या कर दिए, वापस भागने लगे। वापस जब भागने लगे तो बाबर को लगा ऐसे तो क्या हो जाएगा, माहौल खराब हो जाएगा, हार जाएंगे। तो बाबर ने फिर उनको वापस संगठित करने के लिए, वापस रोकने के लिए स्वयं गाजी की उपाधि धारण की। स्वयं क्या कर ली, गाजी की उपाधि धारण कर ली। गाजी का मतलब होता है धर्म की रक्षा करने वाला। गाजी की उपाधि धारण कर ली और इसने पहले क्या कर दिया, बहुत सारा समझाया, पैसा दूंगा, बहुत सारी आपको जगह दूंगा या जायदाद या रियासतें दूंगा। लेकिन उन सेनापतियों ने कहा, क्या कहा कि मेवाड़ के जो सैनिक हैं वो साक्षात महाकाल बन के घूम रहे हैं, अगर हम जीवित ही नहीं रहेंगे तो आपकी इस पैसे और इस सेना, इस रियासत का हम करेंगे क्या। फिर अंतिम हथियार लगाया बाबर ने, क्या कर दिया, स्वयं तो क्या कर दी, गाजी की उपाधि धारण कर दी। क्या कर दी, गाजी की उपाधि धारण कर ली, यानी कि मैं तो धर्म की रक्षा कर रहा हूं और ये युद्ध क्या है, जिहाद का युद्ध है। जिहाद का युद्ध कह दिया इस युद्ध को। और जिहाद का युद्ध कहने के बाद, जिहाद का युद्ध कहने के बाद जितने भी आक्रमणकारी सैनिक थे वो वापस टूट पड़े, वापस टूट पड़े rana sanga की सेना पर। और उसके बाद क्या चालू हो गए, तोपखाना चालू हो गया। और यही मुख्य कारण था कि ज़्यादा सेना होने के कारण भी क्या हो गया, महाराणा सेना सांगा को पराजय का सामना करना पड़ा। यानी क्वेश्चन पूछा जाता है, मार खानवा का युद्ध कब हुआ था, तो आपका ये युद्ध हुआ था सत्रह मार्च, हमने ये लिखना भूल गए दोस्तों, समय भी लिख दीजिएगा, सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस, सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी को खानवा के मैदान में rana sanga और बाबर के मध्य युद्ध हुआ। उसे खानवा का युद्ध या रूपवास के युद्ध के रूप में जाना जाता है। इस युद्ध में आक्रमणकारी कौन था, बाबर था। उसका परिणाम क्या निकला, बाबर विजयी हुआ। अब बात आती है rana sanga के पास सेना अधिक, राणा बाबर के पास, माफ कीजिए, बाबर के पास सेना कम, लेकिन जीता फिर बाबर क्यों? क्यों? तीन कारण रहे। पहला, सर्वप्रथम तोपखाने का उपयोग किया और मेवाड़ की संयुक्त सेना को इसके बारे में जानकारी नहीं थी। फिर दूसरी, युद्ध की तुगलमा पद्धति लेकर आए और उससे भी महाराणा सांगा अनभिज्ञ थे, यानी उसका जवाब नहीं था। जिस तरह महाभारत में केवल चक्रव्यूह तोड़ने की जो नीति है वो अर्जुन को पता थी और उसके बाद कहीं पता थी तो थोड़ी बहुत अभिमन्यु को पता थी, उसी तरह ये तुगलमा जो पद्धति थी ये प्रथम बार लाई गई थी तो महाराणा सांगा की संयुक्त सेना को पता नहीं थी। उसके बाद क्या कर दिया, तीसरा मुख्य कारण विश्वासघात कर दिया। किसने कर दिया? सलहदी तंवर ने कर दिया और उसके बाद नागौर के खानजादा ने कर दिया। अब उसके बाद क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब सर्वप्रथम तोपखाने का प्रयोग हुआ है तो उसको चलाने वाला भी कोई होगा, और जब कोई चीज़ सर्वप्रथम आती है तो उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सर्वप्रथम जो तोपची था वो मुस्तफ़ा और उस्ताद अली दो तोपची थे जिन्होंने तोप को चलाया था। उसके बाद बात आती है कि युद्ध तो हार रहा था बाबर, युद्ध तो हार रहा था बाबर, लेकिन उसने वापस अपने सैनिकों में एक कॉन्फिडेंस भरने का कार्य किया तो एक उपाधि धारण की। क्या उपाधि धारण कर ली? गाजी की उपाधि धारण कर ली। इस युद्ध को क्या नाम दे दिया? जिहाद का युद्ध नाम दे दिया। और जिहाद के युद्ध का मतलब होता है धर्म रक्षार्थ युद्ध, धर्म की रक्षा के लिए युद्ध। इस युद्ध में वापस बाबर के सैनिक टूट पड़े और इस युद्ध में बाबर विजयी हुआ। अब दोस्तों बात आती है यहाँ पर फिर इंटरेस्टिंग पॉइंट की, उस वक्त जब rana sanga की मृत्यु समीप थी या इस युद्ध में वो मरने वाले थे या उनकी मार देते उनको, इतने वो घायल हो चुके थे, उस समय पर एक व्यक्ति ने इनका सपोर्ट किया था और उस, उस समय सपोर्ट करके राज तिलक को उन्होंने पहन लिया था। तो उस वक्त ऐसा कार्य करने वाला कौन था? जाला अज्जा था, जाला अज्जा। जैसे ही पता चला कि rana sanga बहुत ज़्यादा घायल हो गए, बहुत ज़्यादा घायल हो गए, तो उन्होंने क्या किया, इनके पास गए और इनका जो राज मुकुट था, जो राज तिलक था, वो पहन लिया और कहा आप क्या कहिए, मेवाड़ को आपकी आवश्यकता है, हिंदुस्तान को आपकी आवश्यकता है, आप जाइए, आप वहाँ सुरक्षित रहिए, आपकी जगह युद्ध कौन लड़ेगा, जाला अज्जा लड़ेगा। अब यहाँ से rana sanga को बाहर ले जाया जाता है तो वो किन किन के मध्य या किन के सहयोग से ले जाया जाता है, तो पृथ्वीराज कछुआ, जयपुर के या आमेर के पृथ्वीराज कछुआ जो उस वक्त मेवाड़ के साथ थे, उनके सहयोग से महाराणा कुंभा को, महाराणा सांगा को बाहर ले जाया जाता है। और इस सहयोग, इस कार्य में एक व्यक्ति और है जो इनका साथ देते हैं, अखेराज, अखेराज सोनगरा, अखेराज सोनगरा। सोनगरा चौहानों के योद्धा थे और ये अखेराज सोनगरा और पृथ्वीराज कछुआ दोनों मिलकर rana sanga को युद्ध स्थल से बाहर ले जाते हैं। जबकि राजा का राजमुकुट या राज तिलक किसने पहना था? तो वो जाला अज्जा ने पहना था। ये था दोस्तों पूरा का पूरा खानवा के युद्ध के बारे में। इसके बाद हम बात करेंगे इनके अंतिम समय के बारे में। इससे पहले आप ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करेंगे इनके अंतिम समय, और अंतिम समय से पूर्व हम बात करेंगे कुछ इनके मुख्य सेनापति जिनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। दो मुख्य व्यक्ति जिनकी हम बात यहाँ पे बहुत जल्दी कर लेंगे, वो व्यक्ति हैं पहले तो जाला अज्जा। और अगर हम बात करें कि जाला अज्जा कहाँ के थे, तो जाला अज्जा काठियावाड़ के शासक राज सिंह के पुत्र थे और इन्होंने जाला अज्जा काठियावाड़ के शासक राज सिंह के पुत्र थे और इन्होंने खानवा के युद्ध में महत्वपूर्ण साथ महाराणा सांगा का दिया था। उसके बाद दूसरी बात करें hasan khan mewati की, तो hasan khan mewati अलवर के मेव जाति के शासक थे और इन्होंने भी खानवा बयाना दोनों ही युद्धों में अपना महत्वपूर्ण योगदान rana sanga के लिए दिया था। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं अगली कि इनका जो अंतिम समय है वो किस प्रकार बीता। तो अगर हम अंतिम समय की बात करें तो क्या घटनाक्रम है दोस्तों कि खानवा के मैदान से खानवा का जो युद्ध हो रहा है, और युद्ध कौन सा, खानवा का, और खानवा के इस युद्ध में जाला अज्जा तो पहन लेते हैं इनका मुकुट, और दो व्यक्ति लेकर इनको चले जाते हैं बसवा दोसा। कहाँ लेकर चले जाते हैं? बसवा दोसा लेकर चले जाते हैं। और वो ले जाने वाले व्यक्ति कौन? पहला तो अखेराज सोनगरा और दूसरा कौन था? पृथ्वीराज कछुआ। पृथ्वीराज कछुआ। ये दोनों इनको लेकर चले जाते कहां पर? बसवा दोसा लेकर चले जाते। अब बात क्या आती है कि बसवा दोसा लेके चले गए, लेकिन क्या हुआ, जैसे ही इनको होश आया यार, कहा नहीं मैं वापस लड़ूंगा और जब तक मेवाड़ को स्वतंत्र नहीं करा लेता मैं पगड़ी धारण नहीं करूंगा। क्वेश्चन पूछा जाता है मेवाड़ के किस शासक ने कहा था कि जब तक मेवाड़ स्वतंत्र नहीं होगा, मेवाड़ स्वतंत्र नहीं होगा, नहीं होगा, पगड़ी धारण नहीं करूंगा, पगड़ी धारण नहीं करूंगा। यानी मेवाड़ी जो पगड़ी वो पहना करते थे उस पगड़ी को उतार दिया और एक प्रतिज्ञा ले ली कि जब तक जब तक मेवाड़ वापस स्वतंत्र नहीं हो जाता इन मुगलों से या बाबर से, तब तक मैं क्या करूंगा, मैं ये पगड़ी धारण नहीं करूंगा। अब क्या हो गया, 1528 की बात है।
1528 की बात है। इस समय बाबर क्या कर रहा है, आक्रमण कर रहा है। कहाँ पर? चंदेरी पर आक्रमण कर रहा है। इसी समय ये rana sanga क्या करते हैं, इरीच के मैदान में पहुंच जाते हैं। यहाँ जाके बोलते हैं सभी सरदारों को एकत्रित करके कि भैया आ जाओ, क्या करेंगे, लड़ाई करेंगे। क्या करेंगे, लड़ाई करेंगे। लेकिन मेवाड़ के कुछ सरदारों ने ये सोचा कि वैसे ही हम क्या कर रहे हैं, 1509 से लेकर 1528 तक लड़ाइयाँ ही कर रहे हैं, और इसमें क्या हुआ, आर्थिक दृष्टि से देखिए या और किसी भी दृष्टि से देखिए, मेवाड़ की जो स्थिति है या मेवाड़ के योद्धाओं की जो स्थिति है वो लगभग बिगड़ चुकी थी और किसी युद्ध को वो करने में सक्षम नहीं थे। इसीलिए क्या कर दिया, मेवाड़ के कुछ सरदारों ने, इन्हीं के मेवाड़ी सरदारों ने क्या कर दिया, इनको जहर दे दिया। इनको क्या कर दिया, मेवाड़ी सरदारों के द्वारा इनको विष दे दिया गया। क्या दे दिया, विष दे दिया, विष दे दिया। अब इस विष देने के कारण तीस जनवरी, तीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी के दिन इनका क्या हो गया, इनका देहांत हो गया। किस कारण हुआ, विष के कारण हुआ। और विष किसने दिया था, मेवाड़ी सरदारों ने दिया था। अब इनको जहर दे दिया, ये वहां से रवाना हुए और इनकी मृत्यु हो गई। तो अब इन बात आती है कि इनका अंतिम संस्कार कहाँ हुआ, अंतिम संस्कार कहाँ हुआ, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। मृत्यु तो इनकी कहाँ हो गई, इनको इरीच नामक स्थान पर क्या कर दिया इन्होंने, जहर दे दिया और इनकी मृत्यु हो गई। लेकिन इनका अंतिम संस्कार नहीं, वहाँ नहीं हुआ। इनका अंतिम संस्कार कहाँ हुआ, मांडलगढ़ में हुआ। और मांडलगढ़ उस वक्त कहाँ, किसके अधीन आता था, मेवाड़ के अधीन आता था। और वर्तमान में देखा जाए तो ये मांडलगढ़ कहाँ आता है, भीलवाड़ा में आता है। यहाँ पे इनका अंतिम संस्कार हो गया। अब बात आती है इनके दो स्मारक बने हुए, इनके क्या बने हुए, दो स्मारक बने हुए, जहां इनका अंतिम संस्कार हुआ था, जहां वहां पे इनकी छतरी बनी हुई। क्या बनी हुई है, छतरी बनी हुई। कितने खंभों की, छह खंभों की। इसका निर्माण अगर पूछ लिया जाए किसने करवाया था, तो उस वक्त बिजोलिया या ऊपरमाल का जो परगना है वो अशोक परमार के पास था, और इसी ने खानवा युद्ध में भी सहयोग किया था। तो अशोक परमार ने मांडलगढ़ में छतरी का निर्माण करवाया था rana sanga की। और ये छतरी कितने खंभों की थी, छह खंभों की थी। उसके बाद अगर बात करें बसवा दोसा, यहाँ पर भी इनका एक स्मारक है, और इस स्मारक का निर्माण किसने करवाया था, तो इस स्मारक का निर्माण करवाया था आमेर के उस वक्त जो शासक थे पृथ्वीराज कछवाहा ने बसवा दोसा के स्मारक का निर्माण करवाया था। ये आपको दो कंठस्थ रखने। स्मारक की बात पूछे, जहां अंतिम संस्कार हुआ था वहां छतरी बनी छह खंभों की, अशोक परमार ने बनाई मांडलगढ़ में, और जहां पर इनको ले गया गया था स्मारक वहां बना बसवा दोसा में, और किसने बनाया? उस वक्त के आमेर के शासक पृथ्वीराज कछवाहा ने बनाया। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें तो इनके बारे में कहा जाता है ये अंतिम हिंदू सम्राट थे। ये क्या थे? अंतिम हिंदू सम्राट थे। क्या थे? अंतिम हिंदू सम्राट, जिनके बैनर यूं कह दीजिए जिनके साथ में पूरा का पूरा राजपूताना या पूरा हिंदुस्तान एक होके लड़ा था किसी बाहरी राजा के आक्रमण में। और उसके बाद खुद बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुके बाबरी, खुद बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुके बाबरी में लिखा है कि अगर rana sanga के समान, अगर राणा के सांगा के समान तीन संतानें या तीन पीढ़ियों में इनके उत्तराधिकारी होते तो शायद किसी बाहरी आक्रमण की जरूरत नहीं होती कि वो मेवाड़ या राजस्थान भारत में अपना राज्य स्थापित कर सके। लेकिन हुआ क्या, महाराणा सांगा के बाद में उनके उत्तराधिकारी जो हुए वो इस हद तक काबिल नहीं हुए, इस हद तक उनकी क्षमताएं नहीं रही, तो उस वजह से मेवाड़ और भारतवर्ष में मुगलों का साम्राज्य स्थापित हुआ। तो ये सारी की सारी जो बातें थी दोस्तों वो महाराणा सांगा के लिए थी और इनका ये अंतिम समय है। इसका आप क्या कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, जो अंतिम वर्ड मैंने कहे थे आपके बाबर के, कि क्वेश्चन पूछा जाता है बाबर ने rana sanga के लिए, बाबर ने rana sanga के लिए ये वर्ड कब कहे या किसमें कहे कि अगर rana sanga के तीन उत्तराधिकारी उनके समान होते तो भारतवर्ष में मुगलों का राज्य नहीं जम पाता या स्थापना नहीं हो पाती। तो ये ऐसा जो कथन है वो बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुके बाबरी में कहा है, या जिसे बाबरनामा भी कहा जाता है। तो ये था दोस्तों महाराणा सांगा का द्वितीय भाग। उम्मीद करता हूँ ये आपके एग्जाम की दृष्टि से लाभदायक साबित होगा, आपको पूरा का पूरा समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, आप लाइक ज़रूर करें वीडियो को, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि डेली के जो दो वीडियोस हैं, एक राजस्थान जीके का और दूसरा हम एग्रीकल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो अभी उद्यान विज्ञान चल रही है वो सारा का सारा लेकर हम आपके साथ यूट्यूब पर हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका सहयोग मुझे मिलता रहेगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।